हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का लर्न एंड फन पर। तो system of particle and rotational motion का एक लेक्चर बेटा हम ऑलरेडी ले चुके हैं, राइट, और एक लेक्चर लाइव ले चुके हैं। पहले लेक्चर में हम लोगों ने इस पर्टिकुलर चैप्टर के centre of mass क्या होता है ये समझा, क्यों ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये समझा, और हम इसे पढ़ क्यों रहे हैं ये समझा। अब बहुत सारी चीजें हैं जो हमारे आसपास हो रही होते हैं on the basis of centre of mass, लेकिन हम उन्हें ऑब्जर्व भी करते हैं, पर हमें शायद ये नहीं पता है कि ऐसा हो क्यों रहा है, राइट। तो बेटा इसी चीज को जानने की कोशिश करेंगे इस पर्टिकुलर लेक्चर में। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे motion of centre of mass, कि centre of mass move कैसे करता है किसी भी बॉडी का, राइट, या किसी भी सिस्टम ऑफ पार्टिकल का, ठीक है ना। उससे पहले बेटा कुछ शेप है जिनका centre of mass आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, याद होना चाहिए। उन शेप्स को मैं आपको यहां दिखा रहा हूं, है ना। ये कुछ इंपॉर्टेंट शेप है, इनका centre of mass आप सभी लोगों को पता होना चाहिए, ठीक। जो बेटा अपना ट्रायंगुलर प्लेट है, ट्रायंगुलर लैमिना भी बोलते हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्लेट है ये। इसका अगर हाइट एच है तो इसका centre of mass bottom से एच बाई थ्री दूरी पे होगा। दिखाई दे रहा है सभी लोगों को, ठीक है। ये क्या है मैं बता देता हूं, लिख के बता देता हूं आप सभी लोगों को। This is a triangular plate या इक्विलेटरल ट्रायंगल भी मान सकते हैं इसको, ट्रायंगुलर प्लेट है ये, ठीक है बेटा। अब कुछ शेप आपको एक जैसी दिख रही होंगी, इसमें और इसमें अंतर नहीं आ रहा होगा नजर, उसमें और उसमें अंतर नहीं आ रहा होगा नजर, लेकिन मैं लिख देता हूं बेटा। ये हॉलो हेमिस्फीयर है। क्या है ये? हॉलो हेमिस्फीयर। ये होलो हेमिस्फीयर है। अगर हेमिस्फीयर की रेडियस हो, हेमिस्फीयर का मतलब होता है आधा स्फीयर, खाली वो भी खोखला, है ना। अगर रेडियस are है किसी हेमिस्फीयर की, होलो हेमिस्फीयर की, तो भाई साहब उस हेमिस्फीयर का centre of mass सेंटर से आर बाई टू दूरी पे होगा, ऊपर की तरफ, ठीक, क्लियर। आगे की बात, ये थ्री आर बाई एट पे जो दिख रहा है ना, solid hemisphere, this is a solid, ये होलो है, आधे दोनों आधे गोले हैं, ये खोखला गोला, ये सॉलिड गोला, सॉलिड हेमिस्फीयर, ठीक है ना। अच्छा, अगर रेडियस are है एक सॉलिड हेमिस्फीयर के, तो थ्री आर बाई एट पे उसका क्या होगा, सेंटर से centre of mass होगा, ठीक है। ये बेटा टू आर अपॉन पाई जो दिखाई दे रहा है, तो मैंने लास्ट क्लास में बता दिया था, ये रिंग है, हाफ रिंग, ठीक है। और ये जो आपको दिखाई दे रही है फोर आर अपॉन थ्री पाई पे, ये डिस्क है, हाफ डिस्क, ठीक है। तो ये हाफ रिंग है, ये हाफ डिस्क है, क्लियर सभी लोगों को। तो भाई साहब ये शेप आपको समझ में आ गई। होलो हेमिस्फीयर का centre of mass जो होता है वो आर बाई टू दूरी पे होता है सेंटर से, ठीक है। ट्रायंगुलर प्लेट का एच बाई थ्री दूरी पे होगा बॉटम से। देखो यहाँ पे मास ज्यादा है तो बॉटम के पास होगा, ठीक है। आप सभी लोगों को बता ही दिया, जिधर मास ज्यादा होता है बॉडी में उसके नियर centre of mass होता है। ये एक सॉलिड हेमिस्फीयर है, थ्री आर बाई एट अगर आर रेडियस है तो। ये रिंग है टू आर अपॉन पाई, और ये बेटा डिस्क है, हाफ डिस्क, जिसका फोर आर अपॉन थ्री पाई पे centre of mass होगा, ठीक है।
अब हम लोगों को बेटा चर्चा जो करनी है, ये तो बिल्कुल बेसिक सी कहानी थी जो हमने अभी तक पढ़ी है, है ना। Centre of mass पता होना चाहिए आपको, डिफरेंट डिफरेंट शेप्स का, डिफरेंट डिफरेंट बॉडीज का, ये हमने बता दिया आप सभी लोगों को। कंपोजिट शेप्स का centre of mass कैसे निकालते हैं हमने लास्ट क्लास में सीख लिया था। इस क्लास में ना अब हम लोग motion of centre of mass को समझेंगे, ठीक है। क्या समझेंगे बेटा? Motion of centre of mass, heading डाल लीजिए, motion of centre of mass, ठीक है बेटा। मान लीजिए कि किसी पर्टिकुलर सिस्टम में एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, तो उनका centre of mass कहीं होगा। अगर कोई सिस्टम है, उस सिस्टम में एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है जिनका मास है M one, M two, M three up to M N, ठीक है। ओरिजिन के रिस्पेक्ट में उनके पोजीशन वेक्टर्स जो हैं वो हैं R one, R two and so on R N, ठीक है। अगर मैं कहूं with respect to origin, given origin, आप लोग centre of mass की पोजीशन बताइए, तो आप कहोगे सर centre of mass का जो पोजीशन वेक्टर आएगा, ठीक है, वेक्टर लिखेंगे, वो आएगा M one R one vector plus M two R two vector. ये तो बताया था ना लास्ट क्लास में, वहीं से कहानी को बेटा हम लोग आगे ले जा रहे हैं, ठीक है। And up to M N R N vector, ठीक है, और divided by M one plus M two up to M N, मतलब पूरे सिस्टम का मास, ठीक है। क्लियर है यहां तक की बात सभी लोगों को? चलिए बहुत बढ़िया। अब ये तो बेटा किसकी बात हो गई, ये बात हो गई जो पोजीशन है centre of mass की, ठीक है। अब मान लो सारे के सारे जो पार्टिकल्स हैं वो इधर उधर मूव कर रहे हैं, उनके पास कुछ वेलोसिटी होगी। पहला we one speed से जा रहा है, दूसरा we to speed से जा रहा है, तीसरा वी थ्री स्पीड से जा रहा है, ऐसे वो मूव कर रहे हैं। तो centre of mass की वेलोसिटी हम निकाल सकते हैं। भाई centre of mass भी तो एक पॉइंट ही है जिसपे हम सारा मास कंसीडर कर रहे हैं, बस सारे पार्टिकल मूव कर रहे हैं तो centre of mass भी कहीं ना कहीं मूव कर रहा होगा, हो सकता है ऐसा। तो velocity of centre of mass कैसे निकालेंगे? किसी भी पॉइंट की वेलोसिटी कैसे निकालते हो? आप देखते हो कि उस पॉइंट का पोजीशन कैसे चेंज हो रहा है या उस पॉइंट की पोजीशन ओरिजिन के रिस्पेक्ट में कैसे चेंज हो रही है। तो पोजीशन को आप डिफरेंशिएट करते हो तो वेलोसिटी मिल जाती है। मतलब पोजीशन वेक्टर को आप, आप डिस्प्लेसमेंट वेक्टर को क्या करोगे बेटा, जब आप डिफरेंशिएट करोगे तो आपको क्या मिल जाएगी, आपको वेलोसिटी मिल जाएगी कि किस रेट से उसकी पोजीशन चेंज हो रही है। यही तो होती है वेलोसिटी कि किस रेट से पोजीशन चेंज हो रही है, वही वेलोसिटी है, यानी कि कितनी तेजी चल रहा है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम बेटा इसको डिफरेंशिएट करते हैं, और जब हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे ना टाइम के रिस्पेक्ट में, centre of mass की वेलोसिटी की बात हो रही है, ठीक है, तो भाई साहब ये बन जाएगा velocity of centre of mass, ठीक है। अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर दूंगा तो क्या बन जाएगा, velocity of centre of mass बन जाएगा। तो मैंने दोनों तरफ डिफरेंशिएट किया तो ये आ गया D R C by D T, जिसको मैं centre of mass की वेलोसिटी बोल रहा हूं। इधर भी डिफरेंशिएट किया तो इधर भी करेंगे। अब मास तो कांस्टेंट रहता, वो तो चेंज नहीं होगा। पहले पार्टिकल की पोजीशन चेंज हो रही होगी, दूसरे की चेंज हो रही होगी, तीसरे की चेंज हो रही होगी, इस तरह से हो रही होगी। तो मैं लिखूंगा M one D R one by D T plus M two D R two by D T, ठीक है, and up to M N D R N by D T, और डिवाइड कर दूंगा इसे बेटा किससे, टोटल मास से, वही M one plus M two up to M N. ठीक है, क्लियर है। ये वेक्टर लगाना है बेटा इधर साइन, क्योंकि पोजीशन वेक्टर एक अपने आप में वेक्टर है, ठीक है ना, क्लियर है बेटा। D R one by D T क्या होगा कि पहले पार्टिकल की पोजीशन किस रेट से चेंज हो रही है, मतलब पहले पार्टिकल की वेलोसिटी हो गई, ये दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी हो गई, ये तीसरे पार्टिकल की वेलोसिटी होगी, है ना। तो हम centre of mass की जो वेलोसिटी है उसको लिख सकते हैं M one V one vector plus M two V two vector, है ना, इस तरह से up to M N V N vector. ठीक है, डिवाइड करेंगे बेटा इसको किससे, M one plus M two up to M N. ठीक है जी, इस फॉर्मूला को बेटा याद रखेंगे सभी लोग, और इसे मैं बॉक्स में भी डाल देता हूं, आप लोगों को याद रहे। क्या है ये, velocity of centre of mass है कि centre of mass की वेलोसिटी अगर आप लोगों को निकालनी है तो कैसे निकालोगे बेटा, पहले मास, पहला पॉइंट मास या पहला मास इंटू उसकी वेलोसिटी प्लस दूसरा मास इंटू उसकी वेलोसिटी प्लस तीसरा मास इंटू उसकी वेलोसिटी डिवाइडेड बाय पहला मास दूसरा मास तीसरा मास का सम, टोटल मास जो सिस्टम का है। तो आपको ये पता चल जाएगा कि centre of mass किस रफ्तार से चल रहा है। भाई पार्टिकल अलग रफ्तार से चल रहे होंगे, centre of mass अलग रफ्तार से चलेगा। तो देख लो यहां से सारी कहानी आप लोगों को समझ में आनी चाहिए। अच्छा, ये वेलोसिटी होगी, अब मेरे को एक्सेलरेशन निकालना है centre of mass का। क्या निकालना है बेटा, acceleration of centre of mass. तो यार वेलोसिटी का अगर डिफरेंशिएशन कर दूं तो क्या एक्सेलरेशन बन जाएगा? अगर वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन कर दूं तो क्या एक्सेलरेशन बन जाएगा? तो दोनों तरफ अगर मैं डिफरेंशिएशन करूंगा तो इधर dvc by dt आएगा, m1 m2 ये सब कांस्टेंट है, इधर dv1 by dt आएगा, dv2 by dt आएगा ना, इस तरह से। ठीक है, मास तो कांस्टेंट है, वेलोसिटीज चेंज हो जाएंगी। ठीक है, तो वेलोसिटी की चेंज की रेट मिल जाएगी हमें। तो मैं दोनों तरफ फिर से अगेन इस इक्वेशन को डिफरेंशिएट कर रहा हूं, तो मेरे पास बेटा आ जाएगा dvc by dt, ठीक है, और ये बन जाएगा बेटा अपने पास में m1 dv1 by dt, ठीक है, plus m2 dv2 by dt, ठीक है, दूसरे पार्टिकल की वेलोसिटी जिस रेट से चेंज हो रही होगी, and mn dvn by dt, ठीक है, डिवाइडेड बाय, डिवाइड करना मत भूलना, total mass m1 plus m2 up to mn। ठीक है, अब ये जो वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन हुआ ये बन गया acceleration of centre of mass, है ना। तो centre of mass का एक्सेलरेशन आ गया हमारे पास में, क्या आ गया, m1 ये पहले पार्टिकल का एक्सेलरेशन प्लस m2 दूसरे पार्टिकल का acceleration up to M N और एनथ पार्टिकल का एक्सेलरेशन, जिस रेट से वेलोसिटी चेंज हो रही है उसे एक्सेलरेशन बोलते हैं हम लोग, है ना, Physics में। डिवाइड करेंगे बेटा इसको टोटल मास से, अगेन वही, बस डिवाइड करना मत भूलना सभी लोग, ठीक है ना, क्लियर है। ये आ गया हमारे पास centre of mass का एक्सेलरेशन, ठीक, क्लियर। पहला पार्टिकल का मास इंटू उसका एक्सेलरेशन, दूसरे पार्टिकल का मास इंटू उसका एक्सेलरेशन, तीसरे पार्टिकल का मास इंटू उसका एक्सेलरेशन, और ये वेक्टर सम है बेटा, मतलब ये क्वांटिटी कुछ और होगी, ये क्वांटिटी कुछ और होगी, और इनका सबका वेक्टर सम लेना है, मतलब इवन हमको एंगल कंसीडर करना पड़ेगा। वेक्टर सम कैसे होता है बेटा, दो वेक्टर्स का सम अगर हम करना चाहते हैं तो वो एंगल पे डिपेंड करता है कि वो किस किस एंगल पे किसी पार्टिकल पे एक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो जितने भी पार्टिकल्स का एम और ए का मल्टीप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है उनका सबका वेक्टर सम हो रहा है, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, ये बेटा एम वन एम टू ये सब कुछ जो आपको दिखाई दे रहा है, ये सब दिखाई दे रहा है, ये कांस्टेंट वैल्यू होगी, जैसे दो किलो, चार किलो, पांच किलो, तो ये टोटल मिलके दस किलो बन जाएगा, बीस किलो बन जाएगा, जो भी है। तो मैं इस सारी कहानी को इधर भेज रहा हूं, तो मेरे पास ना कुछ ऐसी चीज दिखाई देगी मुझे, M one plus M two up to M N, और इसको मल्टीप्लाई, इसको इधर भेजा तो मल्टीप्लाई होगा acceleration of centre of mass से, बराबर में आ जाएगा M one A one plus M two A two up to M N A N, ठीक है ना, क्लियर है। ये देखो बेटा क्या है, F बराबर एम ए, आप सभी लोगों ने फॉर्मूला सुना होगा, क्या सुना होगा, F बराबर एम ए, एक फॉर्मूला सुना होगा ना, हाँ सर सुना तो है। ये पहले पार्टिकल पे नेट फोर्स है, दूसरे पार्टिकल पे नेट फोर्स है, ऐसे ही एनथ पार्टिकल पे नेट फोर्स है। F one vector, F two vector ऐसे लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ ना इसको, अरे लिख सकता हूँ ना, ठीक है भाई साहब, इसको मैंने लिख दिया F one vector plus F two vector up to F N vector, है ना। अब देखो यार, जो इंटरनल फोर्सेस होते हैं ना वो तो आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे सिस्टम के, जो भी पार्टिकल एक दूसरे पे इंटरनल फोर्स लगाते हैं वो इंटरनल फोर्सेस कैंसिल आउट हो जाते हैं, ठीक है, क्लियर सभी लोगों को। तो यहाँ जो रिजल्टेंट बचेगा ना वो बचेगा एक्सटर्नल फोर्स, ये किसके बराबर आ जाएगा, एफ एक्सटर्नल के। देखो दो तरह के फोर्स किसी पार्टिकल पे लग रहे होंगे, एक इंटरनल फोर्स और एक एक्सटर्नल फोर्स, है ना। मैं इसको लिख भी देता हूं, दिस इज एफ वन पहले पार्टिकल पे फोर्स, दिस इज एफ टू दूसरे पार्टिकल पे force, and this is F N nth particle पे फोर्स, ठीक है। इन सभी फोर्सेस का वेक्टर सम करना है हमको, क्या करना है, वेक्टर सम। अगर मैं वेक्टर सम करूंगा तो इंटरनल फोर्सेस तो सारे कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो इनका जो रिजल्टेंट बचेगा वो बचेगा सिर्फ एक्सटर्नल। दो तरह के फोर्स लग रहे होंगे किसी पार्टिकल पे, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। अब इंटरनल फोर्स कैंसिल आउट हो रहे हैं तो इनका जो रिजल्टेंट निकल के आएगा वो आएगा सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स। तो मैंने लिखा बेटा यहाँ पे एफ एक्सटर्नल, क्या लिखा, एफ एक्सटर्नल। ये एक्सटर्नल फोर्स जो है ना ये बराबर आ रहा है total mass of the system into acceleration of centre of mass. अब ये है सबसे बड़ी कहानी, यहां से कहानी एक्चुअल में स्टार्ट होगी। तो डेरिवेशन था, कुछ भी नहीं है, हमको पता होना चाहिए कि क्या क्या हो रहा है, ठीक है। खिचड़ी है एक तरह की है।
भाई हमें क्या पता चला? हमें पता चला कि टोटल जो फोर्स लग रहा है उसमें से इंटरनल कंपोनेंट कैंसिल आउट हो रहे हैं, तो नेट एक्सटर्नल फोर्स जो होगा ना वो आएगा बराबर mass of system into acceleration of centre of mass. ठीक है, ये कहानी आ गई अपने पास में। क्या आ गई बेटा? इस सिस्टम के मास को मैं कैपिटल एम से दिखा रहा हूं, कैपिटल एम लिखूंगा अभी। सिस्टम का मास हो गया, सारे पार्टिकल्स का मास आपने ऐड कर दिया, मतलब उस सिस्टम का मास बन गया ना। तो आपने लिख दिया जी कि सर एफ एक्सटर्नल जो है ना वो तो भाई साहब बराबर हो गया mass of the system into acceleration of centre of mass के। ठीक है, ये बात बिल्कुल पक्की है। ठीक है जी सर, बहुत बढ़िया। अब अगर बेटा किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स ही ना हो, किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स ही ना हो, मतलब बाहर से कोई फोर्स ही नहीं लग रहा हो, अगर एक्सटर्नल फोर्स का external force on the system zero है, इसका मतलब बेटा ये जीरो रख दिया तो मास को डिवाइड करूंगा तो acceleration of centre of mass zero हो जाएगा। मतलब कि centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो होगा अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो। Centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो है, हर एक इंडिविजुअल पार्टिकल का एक्सेलरेशन जीरो हो ये जरूरी नहीं है भाई, जरूरी थोड़ी ना कि एक पार्टिकल है, सुनना ध्यान से, उसका एक्सेलरेशन जीरो हो ये जरूरी नहीं है। जैसे एक पार्टिकल का एक सिस्टम बनाया हमने, उसमें मान लो दो पार्टिकल हैं, क्या है बेटा उसमें दो पार्टिकल हैं, वो दोनों एक दूसरे की तरफ एक्सेलरेट कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स अगर नहीं है कोई भी सिस्टम में तो भाई साहब centre of mass उनका एक्सेलरेट नहीं करेगा, centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो होगा। जैसे मान लो मैंने कहा अंडर ग्रेविटी, ये एम वन मास है, ये एम टू मास है, ये दोनों एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं, इसको मैंने एज अ सिस्टम ले लिया वैक्यूम में, ठीक है, मतलब और कुछ नहीं है, दो छोटे छोटे पॉइंट मास है, कोई फोर्स फोर्स नहीं लग रहा है। अगर मैं इन दोनों पॉइंट मास को एक सिस्टम कंसीडर करता हूं तो ग्रेविटी की वजह से एक दूसरे की तरफ जाएंगे क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगा। तो देखो ये भी एक्सेलरेट करेगा, ये भी एक्सेलरेट करेगा, करेंगे ना दोनों एक्सेलरेट, लेकिन क्योंकि ये जो दोनों के दोनों मास एक दूसरे की तरफ एक्सेलरेट कर रहे हैं, ये सिस्टम के अंदर के फोर्स की वजह से कर रहे हैं, इंटरनल फोर्स की वजह से, एक्सटर्नल फोर्स की वजह से नहीं कर रहे हैं। क्योंकि ये इंटरनल फोर्स की वजह से एक दूसरे की तरफ एक्सेलरेट कर रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, तो इनका centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो होगा। इन दोनों का तो एक्सेलरेशन होगा कुछ ना कुछ, लेकिन centre of mass का जो एक्सेलरेशन होगा वो जीरो होगा। आप प्रूव भी कर सकते हो इस चीज को, मैं प्रूव भी करवा दूंगा। अगर ये अंडर ग्रेविटी एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं तो बेटा सीधी सी बात है कि इंटरनल फोर्स की वजह से एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे हैं, which means इस सिस्टम पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। अगर इस सिस्टम पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो इनका centre of mass जो भी होगा, मान लो यहां पे centre of mass है, इसके पास कोई एक्सेलरेशन नहीं होगा, ये एक्सेलरेट नहीं करेगा क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। समझ गए ना? अच्छा, आगे की कहानी क्या है बेटा, सुनना जरा ध्यान से, कि ये तो हमें चलो सर समझ में आ गया कि एक्सटर्नल फोर्स अगर जीरो है किसी सिस्टम पे तो acceleration system of centre of mass का जीरो होगा, ठीक है। अगर acceleration of centre of mass zero है, इसका मतलब ये भी है क्या बेटा कि dvc by D T zero है।
अरे ऐसा ही है क्या बेटा? अरे एक्सेलरेशन को डीवी बाई dt बोलते हैं ना। अगर centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो, इसका मतलब velocity of centre of mass time के रिस्पेक्ट में कांस्टेंट होनी चाहिए, क्योंकि अगर ये dv बाई dt जीरो है तो ये तभी पॉसिबल है जब वीसी चेंज ही नहीं हो रहा हो, मतलब velocity of centre of mass change ही ना हो रही हो। यही मतलब है क्या? अरे एक्सेलरेशन का मतलब क्या होता है? चेंज इन वेलोसिटी। अगर एक्सेलरेशन जीरो मतलब there is no change in velocity. अच्छा, मतलब इसका मतलब ये है कि velocity of centre of mass जो है वो कांस्टेंट होनी चाहिए, तभी बेटा acceleration of centre of mass zero होगा। Centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट होनी चाहिए, तभी acceleration of centre of mass zero होगा। Velocity of centre of mass constant होने का मतलब क्या है? अभी अभी हमने आपको जो velocity of centre of mass है उसका फॉर्मूला बताया था, M one V one plus M two V two up to M N V N, यही था बेटा, है ना। और डिवाइडेड बाय था M one plus M two up to M N, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तब के बाद की कहानी चल रही है। अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो ये कांस्टेंट हो गई, कांस्टेंट है, ये मास जो है ये भी कांस्टेंट है, मास थोड़े ना चेंज हो जाएगा। तो इसको मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ जाएगा कैपिटल एम वी सी। भाई ये total mass of the system हो गया ना, M one plus M two up to M N, total mass of the system हो गया, ठीक है। तो इसको मैंने इधर मल्टीप्लाई कर दिया, ये बन गया अपने पास में M one V one plus M two V two up to मतलब M N V N, up to M N V N ले जाते हैं इसको, ठीक है, ठीक है ना। अच्छा भाई, velocity of centre of mass constant है अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो। इसके बाद सारी कहानी स्टार्ट हुई है, अगर एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो ये कहानी ट्रू है जो भी मैं बता रहा हूं। मास सिस्टम का कांस्टेंट है, चेंज नहीं होगा, मतलब ये पूरी क्वांटिटी कांस्टेंट बन गई। मतलब ये जो भी दिखाई दे रहा है ना आपको, M one V one plus M two V two up to M N V N, ये बेटा जी पूरा का पूरा कांस्टेंट रहेगा। इसका मतलब क्या है सर? ये तो जानी पहचानी सी टर्म लग रही है। एम वन वी वन है पहले पार्टिकल का मोमेंटम, एम टू वी टू है दूसरे पार्टिकल का मोमेंटम, और एम एन वी एन है एनथ पार्टिकल का मोमेंटम। ये कांस्टेंट है। मतलब क्या है कि vector sum of momentum constant है, मतलब मोमेंटम कंजर्व रहेगा किसी भी सिस्टम ऑफ पार्टिकल का अगर उस सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो। इसको कहते हैं हम लोग कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम। क्या कहते हैं? Conservation of momentum. अगर भाई साहब किसी भी पार्टिकल्स के सिस्टम पे नेट, अ, एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो पार्टिकल एक दूसरे की तरफ मूव कर रहे होंगे, centre of mass एक्सेलरेट नहीं करेगा, centre of mass मूव करेगा कांस्टेंट वेलोसिटी से, centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी, ठीक है।
अब centre of mass की वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब ये हो गया बेटा, देखो velocity of centre of mass का कांस्टेंट होने का मतलब ये हो गया कि पूरा का पूरा जो सिस्टम है ना उसका मोमेंटम कांस्टेंट है, यानी कि कंजर्व है। अब सिस्टम के मोमेंटम को आप दो तरीके से लिख सकते हो, कैसे लिख सकते हो याद रख लो, ये चीजें नोट करो। We can write momentum of system, uh, of particle in two terms. पहले पार्टिकल का मास इनटू उसका, uh, वेलोसिटी प्लस दूसरे पार्टिकल का मास इनटू उसका वेलोसिटी, है ना, एंड इसका सम कर दो सभी का, वेक्टर सम है ये याद रखना। अगर सम कर दोगे तो आपको टोटल सिस्टम का मोमेंटम मिल जाएगा। हर एक पार्टिकल का मोमेंटम निकालो, उसे सम कर दो, वेक्टर सम, तो आपको टोटल क्या मिल जाएगा, टोटल सिस्टम का मोमेंटम मिल जाएगा। या आप दूसरा काम कर सकते हो, आप डायरेक्ट, क्योंकि दोनों बराबर ही तो हैं, आप centre of mass की वेलोसिटी निकाल लो, उसे total mass of the system से मल्टीप्लाई कर दो, ये भी आपको सिस्टम का मोमेंटम दे देगी। मोमेंटम क्या है बेटा, कंजर्व है। कब कंजर्व है? जब एक्सटर्नल फोर्स सिस्टम, जो सिस्टम है उसके ऊपर जीरो है। ऐसे केस में एक्सेलरेशन नहीं होगा centre of mass का और वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगी। नोट कर लो सारी चीजें, ठीक है बेटा। अब आगे की बात, भाई हमें ये तो पता चल गया कि ये, ये कहानी ट्रू है तो ये, ये कहानी हो रही है, इसे कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम थ्योरम भी बोलते हैं, ठीक। अगर मान लो किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है और वो सिस्टम रुका हुआ है, सिस्टम जो है रुका हुआ, क्या मतलब इनिशियल वेलोसिटी जो है centre of mass की वो जीरो है, मैं ये कहना चाहता हूं, सिस्टम मूव कर रहा होगा maybe, but velocity initial zero है centre of mass की, सिस्टम की नहीं, centre of mass की। क्या कह रहा हूं मैं, सुनना जरा ध्यान से, मैं कह रहा हूं लेट एक्सटर्नल फोर्स किसी भी सिस्टम के ऊपर जीरो है, ठीक है, and initial velocity initially centre of mass is at rest, centre of mass जो है वो इनिशियली रेस्ट पे है, ठीक है। मैंने क्या कहा है बेटा कि जो सिस्टम है उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स भी नहीं है और centre of mass initially rest पे है। इस केस में क्या होगा, इसका मतलब यह कि centre of mass की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। क्या मतलब है इसका, centre of mass की इनिशियल वेलोसिटी जीरो है और एक्सटर्नल फोर्स के जीरो होने का मतलब यह है कि centre of mass का एक्सेलरेशन जीरो है, मतलब centre of mass एक्सेलरेट नहीं करेगा। इसका मतलब centre of mass की वेलोसिटी कभी भी चेंज नहीं होगी, वो कांस्टेंट रहेगी। अगर किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स जीरो है ना, और इनिशियली, दूसरी कंडीशन यह है, initially centre of mass is at rest, तो centre of mass हमेशा रेस्ट पे रहेगा। अगर इनिशियली ऐसा है तो बेटा centre of mass will be at rest all the time.
Centre of mass change नहीं होगा, अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगा। Centre of mass अपनी पोजीशन चेंज नहीं करेगा, centre of mass का कोई डिस्प्लेसमेंट नहीं होगा। यानी कि इसका मतलब यह भी है कि displacement of centre of mass will be zero. अगर रेस्ट पे है, मतलब बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, इधर उधर इधर उधर दौड़ रहे हैं, उनकी वेलोसिटीज का जो सम आ रहा है, वेक्टर सम, समझ लो ध्यान से भाई साहब, ठीक है, वो जीरो आ रहा है, मतलब velocity of centre of mass zero आ रही है, आप ये मान के चलो। अगर centre of mass की वेलोसिटी जीरो और कोई सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो बेटा centre of mass हमेशा रेस्ट पे रहेगा। पार्टिकल्स मूव कर सकते हैं, पार्टिकल इधर उधर मूव करेंगे, centre of mass नहीं करेगा, वो जहां आता वहीं रहेगा अगर इनिशियली रेस्ट पे है तो। अगर इनिशियली रेस्ट पे है तो centre of mass जहां था बेटा वहीं रहेगा। आई बात समझ में? कुछ कुछ थोड़ी थोड़ी कहीं ना कहीं धीरे धीरे कुछ कुछ एग्जाम्पल्स जब हम लेंगे ना इसके, तो हमें थोड़ी और अच्छे से कहानी जो है क्लियर हो जाएगी। ठीक है बेटा, यहां तक की बात समझ में आ गई। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल लेके बताता हूं कि किस तरह से centre of mass जो है वो रेस्ट पे रहेगा। मान लीजिए, अभी अपने पास क्वेश्चन नहीं आया ना, ठीक है, मान लीजिए कि एक सिस्टम है, ठीक है, उस सिस्टम में दो पार्टिकल हैं, ठीक है। पहला पार्टिकल है, आ, मान लेते हैं एक किलोग्राम का, पहला पार्टिकल है लेट्स से एक किलोग्राम का, ठीक है, और ये इधर मूव कर रहा है, और दूसरा पार्टिकल है अंडर म्यूचुअल अट्रैक्शन इधर मूव कर रहा है, ठीक है, ये दो किलोग्राम का है, ठीक है ना। इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं हम 20 मीटर पर सेकंड है, इसकी मान लेते हैं 10 मीटर पर सेकंड है, ठीक है। क्लियर है सभी लोगों को समझ में आ गया तक? इनिशियली तो इसका centre of mass कहीं होगा, मान लो कहीं पे भी है, यहाँ कहीं है centre of mass इसका दो किलोग्राम की तरफ होगा, भारी वाले मास की तरफ होता है centre of mass. तो centre of mass का थोड़ा सा हमको ये देखना है उसकी वेलोसिटी कितनी है, उसका एक्सेलरेशन कितना है। जो हमने अभी बातें पढ़ी ना उसको एग्जाम्पल के थ्रू समझ रहे हैं हम लोग। हमने कहा दो मास हैं, एक एक किलोग्राम का, एक दो किलोग्राम का, एक दूसरे की तरफ वो अंडर म्यूचुअल अट्रैक्शन आ रहे हैं। पहले वाले मास की स्पीड हमने मान ली बीस, दूसरे वाले की मान ली हमने दस, ठीक है। अच्छा, अब सुनना जरा ध्यान से, अगर मैं कहूं आपसे वेलोसिटी निकाल के दिखाओ centre of mass की, आप कहोगे sir M one V one, ठीक है, वेक्टर सम लिखना है, वेक्टर सम लिखना है। अब राइट साइड वाले वेलोसिटीज को अगर आप पॉजिटिव मान रहे हो, राइट साइड वाले वेक्टर्स को, तो लेफ्ट साइड वाले वेक्टर्स नेगेटिव हो गए अपने आप। अरे वेक्टर लिखते हैं ना यहाँ पे, वेक्टर सम, तो राइट साइड वाले अगर पॉजिटिव होंगे तो लेफ्ट साइड वाले नेगेटिव होंगे। वेक्टर में नेगेटिव का मतलब होता है डायरेक्शन, तो आपने इसको पॉजिटिव मान लिया तो इस वाली वेलोसिटी को नेगेटिव मानना पड़ेगा, तो प्लस दो किलोग्राम और minus ten divided by one plus two, velocity आ रही है माइनस बीस प्लस बीस जीरो। Centre of mass की वेलोसिटी कितनी आई, जीरो आई, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब centre of mass initially rest पे है भाई, centre of mass की इस इंस्टेंट पे स्पीड कितनी है, जीरो, जीरो ना इस इंस्टेंट पे स्पीड, और कोई एक्सटर्नल फोर्स लग नहीं रहा, तो centre of mass हमेशा रेस्ट पे रहेगा। मतलब ये मूव कर सकते हैं एक दूसरे की तरफ, centre of mass यहां है ना, यहीं रहेगा, कहीं नहीं जाएगा।
अरे दो पार्टिकल के बीच की दूरी बढ़ने से, घटने से, चेंज होने से centre of mass की दूरी चेंज हो सकती है, लेकिन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम हमें यही सिखाता है। क्या सिखा रहा है कि centre of mass जो है ना, अगर उसकी स्पीड जीरो है और कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लग रहा, इसका मतलब हमेशा वो रेस्ट पे है, उसकी स्पीड, उसकी वेलोसिटी को कोई चेंज नहीं कर सकता है। एग्जाम्पल समझ में आया सभी लोगों को? तो हमने कुछ चीजें सीखी, उन सब सभी चीजों में सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि अगर किसी सिस्टम पे एक्सटर्नल फोर्स ना लग रहा हो तो centre of mass एक्सेलरेट नहीं करेगा, मतलब उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट होगी। अगर वो वेलोसिटी जीरो है शुरुआत में, इनिशियली जीरो है, तो कांस्टेंट का मतलब होता है इट विल नॉट चेंज, तो वो जीरो ही रहेगी। पार्टिकल्स इधर उधर मूव कर सकते हैं, पार्टिकल्स एक्सेलरेट कर सकते हैं, पार्टिकल्स की वेलोसिटी हो सकती है, लेकिन centre of mass की नहीं होगी भाई साहब। ये कंडीशन है, ठीक है। क्लियर है बेटा कंडीशन सभी लोगों को? देखो इंटरनल एनर्जी है इनके पास में, मतलब इंटरनल एनर्जी का मतलब ये कि इंटरनली एक दूसरे की तरफ चल रहे हैं, ये मूव कर रहे हैं, काइनेटिक एनर्जी है। Centre of mass की काइनेटिक एनर्जी जीरो है, centre of mass की काइनेटिक एनर्जी जीरो है। आ गई बात समझ में? चलो जी, बहुत बढ़िया है। Centre of mass की काइनेटिक एनर्जी को सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स ही चेंज कर सकता है, याद रखना है बात। कौन चेंज कर सकता है? एक्सटर्नल फोर्स, क्योंकि centre of mass की वेलोसिटी को चेंज कर सकता है एक्सटर्नल फोर्स, इसका मतलब kinetic energy of centre of mass को चेंज कर सकता है सिर्फ एक्सटर्नल फोर्स। बात बेटा बहुत गहरी गहरी हो रही है, ठीक है, समझ में आना चाहिए आप सभी लोगों को। अब कुछ सवाल वगैरह हैं उनको कर लेते हैं। खिचड़ी तो अपनी पक चुकी है, खत्म हो चुकी है कहानी। छोटा सा सवाल है, इस सवाल के थ्रू अपन एक कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। ऐसे सवाल बहुत मिलेंगे आपको कि एक वुडन प्लैंक है जिसका मास 20 किलोग्राम है, इस प्लैंक का मास 20 किलोग्राम है और ये रेस्ट पे रखा हुआ है, resting on a smooth horizontal floor. ये जो फ्लोर दिख रहा है आपको ये स्मूथ है। A man of mass 60 kilogram, ये भाई साहब 60 किलोग्राम का है, starts moving from one end of the plank to the other end. The length of plank is 10 meter. Find the displacement of the plank over the floor when the man reaches the other end of the plank. मतलब क्या है? मतलब यह है बेटा, सुनना जरा ध्यान से कि ना हमारे पास ये सिचुएशन है कि एक प्लैंक दिया हुआ है, लंबा प्लैंक बना लेते हैं, ठीक है, समझना अब इस चीज को, ठीक है। और इस प्लैंक पे सुनना जरा ध्यान से, ये प्लैंक एक स्मूथ सरफेस पे रखा हुआ है, नीचे बहुत मतलब सरफेस जो है स्मूथ है बिल्कुल, नीचे जो सरफेस है वो स्मूथ है, मतलब कि कोई फ्रिक्शन व्रिक्शन नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये स्मूथ प्लैंक के ऊपर रखा हुआ है, ठीक, स्मूथ प्लेन के ऊपर। इस पे एक इंसान है जो इस एंड पे खड़ा है, 60 किलोग्राम का, ठीक है। ये मैन है जो 60 किलोग्राम का इसके ऊपर खड़ा हुआ है। मैन और इसके बीच में फ्रिक्शन है, मैन चलने के लिए प्लैंक के पीछे धकेलेगा, मतलब प्लैंक के ऊपर पीछे फ्रिक्शन लगाएगा, मैन के ऊपर आगे फ्रिक्शन लगाएगा प्लैंक। तो जैसे ही मैन चलना स्टार्ट करेगा प्लैंक पीछे की तरफ आना स्टार्ट करेगा, क्योंकि मैन प्लैंक पे पीछे फोर्स लगा रहा है, प्लैंक मैन पे आगे फोर्स लगाएगा, फ्रिक्शन, ठीक है। अब मैन जब प्लैंक पे पीछे फोर्स लगा रहा है तो एक्स डायरेक्शन में प्लैंक पे फोर्स लगा और एक्स डायरेक्शन में ही मैन पे फोर्स लगा, बस मैन पे पॉजिटिव एक्स में है, प्लैंक पे नेगेटिव एक्स में है। तो प्लैंक पीछे आने की कोशिश करेगा, जैसे कि जस्ट लाइक दिस। जैसे मान लीजिए अगर मैं इस रिमोट को बहुत स्मूथ सरफेस पे रख दूं, बहुत स्मूथ सरफेस का मतलब है जैसे बहुत ही ज्यादा स्मूथ सरफेस कोई मान लो अगर हो सकती है, और मैं यहां से ऐसे चलना चालू करूं तो ये देखो रिमोट ये पीछे आने लगेगा रिमोट। अभी मेरा हाथ बहुत रफ है, है ना, और रफ है इसलिए फिर ये मूव नहीं कर रहा है अच्छे से, बट हाँ आप कर सकते हो अगर बहुत ही स्मूथ सरफेस है, कोई खाली डब्बा लो, उस डब्बे पे अपनी उंगलियां ऐसे ऐसे करो तो वो डब्बा पीछे आता है, आपकी उंगलियां आगे जाती हैं, ऐसा होता है। या आप लोगों को थोड़ा सा ट्राई करके देखना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा, मतलब ये कुछ आगे बढ़ेगा, ये कुछ पीछे आ जाएगा, ठीक है ना। ये इनिशियल कहानी है जो आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, ये इनिशियल कहानी है जो आपको दिखाई दे रही है। फाइनली क्या होगा कि प्लैंक थोड़ा इधर चलेगा, ये मैन थोड़ा इधर चलेगा, तो मैन जब चल रहा होगा टोटल तो ऐसी हालत हो जाएगी, देखो प्लैंक की ऐसी हालत हो जाएगी, प्लैंक की ऐसी हालत हो गई, ठीक है। मतलब ये इनिशियल जो है मैन यहां पहुंच गया है, ठीक है, क्लियर है ना। और प्लैंक जो है लेट से एक्स डिस्टेंस मूव कर गया, कहां मूव कर गया, लेफ्ट में मूव कर गया, ये तो बात पक्की है। अरे अगर प्लैंक रुका हुआ होता तो मैन को उतनी ही दूरी चलनी पड़ती जितनी प्लैंक की लेंथ है, 10 मीटर आई गेस, <clears throat> कितनी है, 10 मीटर है, ठीक है, तो 20 किलोग्राम और 60 किलोग्राम, ठीक है। This is 10 metre, this is 10 metre, ठीक है। मतलब अगर ये प्लैंक रुका हुआ होता, चलता नहीं, तो मैन को उतनी दूरी चलनी पड़ती एक एंड से दूसरे एंड पे पहुंचने के लिए जितनी लेंथ है प्लैंक की, इतनी दूरी चलनी पड़ती है ना। लेकिन प्लैंक इधर मूव कर गया, मतलब प्लैंक खुद नीचे से लेफ्ट की तरफ मूव कर रहा है, तो मैन को थोड़ी सी कम दूरी चलनी पड़ी होगी। अरे सोचो ना, एक, एक ऐसे मान लो कि कोई लंबा पट्टा रखा हुआ है नीचे, ठीक है, आप उस पर चल रहे हो, तो आपको एक एंड से दूसरे एंड पे जाने के लिए उतनी लेंथ चलनी पड़ेगी जितना लंबा पट्टा है। अब कोई पट्टे को नीचे से खींच रहा है तो आपके लिए पट्टे की लेंथ जो कवर करनी है वो कम हो गई ना, कितनी कम हो गई, जितना पट्टा पीछे चला गया है। आप खुद इमेजिन करके देखो कि आपके नीचे से आप एक एंड पे खड़े हो, आपको दूसरे एंड पे जाना है, मैं पट्टे को आधा खींच दूं पीछे से तो आपको जो दूरी चलनी है ना वो आधी बची। अरे जितना पट्टा पीछे गया है उतनी दूरी आपको कम चलनी पड़ी। मतलब अगर ये एक्स मीटर पीछे गया है ना ये प्लैंक, तो मैन को एक एंड से दूसरे एंड पे पहुंचने के लिए सिर्फ टेन माइनस एक्स दूरी चलनी पड़ी। मैन को कितनी दूरी चलनी पड़ी बेटा? अरे टोटल लेंथ तो 10 ही है ना। मैन को कितनी दूरी चलनी पड़ी एक एंड से दूसरे एंड पे पहुंचने के लिए? सिर्फ टेन माइनस एक्स, क्योंकि एक्स तो पट्टा ही पीछे आ गया, एक्स तो प्लैंक ही पीछे आ गया ना, तो हमको 10 से कम दूरी चलनी पड़ी, ठीक है। ये तो हो गई बेटा कहानी, यानी कि कॉन्सेप्ट हो गया। अब थोड़ा सा सवाल को दोबारा से एक बार चेक करते हैं। इसमें कहा गया है हम सभी लोगों को, क्या कहा गया है बेटा?
कि जब ये इस एंड से इस एंड पे आता तो पट्टा पीछे जाता उस प्रोसेस में, तो इसे कम दूरी चलनी पड़ी, ठीक है। अगर मैं इसको एज अ सिस्टम कंसीडर करूं, सुन लो ध्यान से, मैं इसको सिस्टम मान लेता हूं, किसको, मैन को और प्लैंक को। क्या मान लिया मैंने, सिस्टम। तो ये दोनों तो एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं, बट इन दोनों पे बाहर से कोई फोर्स नहीं है। तो फोर्स जो है ना इस सिस्टम पे, देखो कोई फोर्स नहीं लग रहा ना, मतलब इस डब्बे के बाहर कोई फोर्स नहीं, ये दोनों आपस में एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं, विच इज इंटरनल फोर्स। और इंटरनल फोर्सेस से centre of mass को कोई लेना देना नहीं है भाई, कोई लेना देना नहीं है इंटरनल फोर्सेस से centre of mass को। एक्सटर्नल फोर्स जो है, ठीक है, वो जीरो है एक्स डायरेक्शन में, इन एक्स डायरेक्शन, ठीक है। अब internal force, external force zero x direction में, ये मेरे को पता चल गया। और दोनों इनिशियली रेस्ट पे हैं, क्योंकि रेस्टिंग और ये भी रुका हुआ है। अगर दोनों रेस्ट पे हैं तो m1 v1, अभी इनिशियल स्पीड निकाल के दिखाता हूं आपको, velocity of centre of mass निकाल के दिखाता हूं मैं आप लोगों को। m1 v1 plus m2 initially v2 upon m1 plus m2, 0 divided by anything is 0। Centre of mass rest पे है और फोर्स जो लग रहा है, फोर्स जो लग रहा है एक्स डायरेक्शन में वो जीरो है, एक्सटर्नल फोर्स एक्स डायरेक्शन में कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, यानी कि एक्स डायरेक्शन में centre of mass मूव ही नहीं करेगा। जहां इसका centre of mass था वहीं इसका centre of mass रहेगा। ये दोनों एक दूसरे से मूव कर जाएंगे, मैन आगे चला जाएगा, प्लैंक पीछे आ जाएगा, लेकिन centre of mass अभी जहां है ना, मान लो इसका centre of mass अभी यहां है, यहां है, मैन के पास में होगा, अभी इसका centre of mass मान लो यहां है, ठीक है, या ऐसा मान लो आप यहां है, मान लीजिए ऐसे ही जस्ट एग्जांपल, यहां है इन दोनों का centre of mass मान लो। अगर इन दोनों का centre of mass अभी यहां है तो जब ये मैन इस एंड पे पहुंचेगा और ये प्लैंक पीछे आएगा ना, तो भी centre of mass यहीं रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। पहली चीज तो ये है। क्यों? क्योंकि external force in x direction zero है और velocity initially centre of mass की जीरो है। अब एक्सटर्नल फोर्स जीरो है तो centre of mass की वेलोसिटी चेंज नहीं हो सकती, acceleration zero centre of mass का, और वेलोसिटी चेंज नहीं हो सकती का मतलब अगर वो शुरू में जीरो है तो हमेशा जीरो रहेगी, मतलब centre of mass मूव ही नहीं करेगा, मतलब displacement of centre of mass is zero, मतलब displacement of, of centre of mass is zero, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, मान लीजिए अपन ने जो थोड़ी देर पहले इक्वेशन पढ़ी थी, centre of mass का जो कोऑर्डिनेट होता है वो आर सी ऐसे लिखते हैं हम लोग, ठीक है। मैं लिख रहा हूं यहां पे डी आर सी, ये क्या है, displacement of centre of mass, बराबर आएगा पहला पार्टिकल इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट प्लस दूसरा पार्टिकल इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, ये डी आर टू क्या दूसरे पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट एंड सो ऑन, है ना, ऐसा लिख देना एम एन तक। यहां लिखना पड़ेगा M N plus M, M one plus M two up to M N, ठीक है, ये कहानी बन गई। अब मैंने पहले ही बोल दिया displacement of centre of mass is zero, मतलब ये क्वांटिटी जीरो है, ये मल्टीप्लाई होकर सब कुछ जीरो हो जाएगा, तो कहानी बन जाएगी M one D R one vector plus M two D R two vector, है ना, up to M N D R N vector बराबर जीरो। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है बेटा जी, क्या मतलब है इसका कि पहला मास इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, दूसरा मास इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, तीसरा मास इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, इन सब का वेक्टर सम जीरो होगा। तो ये तरीका रहेगा बेटा अपना सवाल करने का। ऐसे सवाल आपको बहुत मिलेंगे, आप कर सकते हो, ठीक। एक्सटर्नल फोर्स नहीं है एक्स डायरेक्शन में, तो वेलोसिटी और इनिशियली वेलोसिटी भी जीरो, ये दो चीज मैंने निकाली, एक तो देखने से पता चल गई और दूसरा मेरे को पता चल गया कि दोनों इनिशियली रेस्ट पे, तो centre of mass रेस्ट पे है। अब एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, वेलोसिटी चेंज नहीं होगी मतलब डिस्प्लेसमेंट centre of mass का जीरो होगा। डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते centre of mass का? पहले पार्टिकल इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट प्लस दूसरा पार्टिकल इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, सारे पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट इंटू मास और उसको वेक्टर सम कर दिया। अगर ये जीरो है तो बेटा पहला पार्टिकल उसका डिस्प्लेसमेंट, दूसरा पार्टिकल उसका डिस्प्लेसमेंट, इनका वेक्टर सम जीरो रहेगा। मतलब, मतलब ये कि एक्स डायरेक्शन में अगर ये मैन मूव करता है तो मैन ने चली दो टोटल दूरी ten minus x positive x में। भाई मैन ने कितनी दूरी चली? मैन ने दूरी चली एक एंड से दूसरे एंड पे पहुंचने के लिए ten minus x in positive x direction, ठीक है। प्लैंक ने चली दूरी एक्स, अरे प्लैंक कितना खिसका है बेटा लेफ्ट में एक्स, यही तो माना है कि प्लैंक एक्स खिसक गया, और ये चली है बेटा इसने नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में, ठीक है। तो displacement of centre of mass zero कहता है कि भाई साहब पहला पार्टिकल का मास इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट प्लस दूसरे पार्टिकल का मास इंटू उसका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, ये जीरो के बराबर होगा। दो ही पार्टिकल है तो दोनों का लिख रहा हूं, ठीक है। पहले पार्टिकल का मास ये मैन है, एम वन में मैन को मान रहा हूं, साठ किलोग्राम है और दूरी कितनी चली है टेन माइनस एक्स। भाई साहब हम लोग पॉजिटिव एक्स वाली दूरी को पॉजिटिव लिखेंगे, नेगेटिव एक्स वाली दूरी को नेगेटिव लिखेंगे। प्लस दूसरा जो प्लैंक है इसका मास है बीस किलोग्राम और इसका डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ है माइनस एक्स। माइनस एक्स क्यों? क्योंकि बेटा नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में हुआ है डिस्प्लेसमेंट। इसको बराबर कर देंगे हम जीरो के, इसको आप उधर ले जाइए पॉजिटिव हो जाएगा, यह आ गया six hundred minus sixty x is equals to twenty x. ये जाएगा उधर तो एटी एक्स आ जाएगा, तो six hundred is equals to eighty times x आ गया अपने पास में, ठीक है। ये कैंसिल आउट हो गया एक जीरो से एक जीरो, चार से कैंसिल आउट हो गया दो बार, ये हो गया फिफ्टीन बार, तो फिफ्टीन बाय टू मीटर आ गई, यानी कि साढ़े सात मीटर। कितने आ गए बेटा एक्स की वैल्यू? साढ़े सात मीटर। मतलब अगर साठ किलो का आदमी बीस किलोग्राम वाले प्लैंक पे चलना स्टार्ट करता है तो एक एंड से दूसरे एंड तक पहुंचने में प्लैंक साढ़े सात मीटर पीछे चला जाएगा, तो इंसान को सिर्फ ढाई मीटर ही चलना पड़ा। समझ गए? ये centre of mass का केस है, इतनी हेल्प कर रहा है centre of mass. ठीक बात आई यहां तक समझ में, क्लियर है एकदम? चलो तो बेटा centre of mass की मोशन से रिलेटेड और भी बहुत सारे केसेस होते हैं, और भी बहुत सारे सवाल बनते हैं, ठीक है। ये सवाल आप सभी लोगों को, अ, होमवर्क में कर लेना है, बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है। अभी जो फंडा लगाया था, जो फॉर्मूला लगाया था, एग्जैक्टली सेम फॉर्मूला है। Maybe later on the class मैं सॉल्व करवा दूंगा इसे, डोंट वरी। हम लोगों को ना अब जो डिस्कशन करना है आप लोगों से, वो करना है बेटा कि जो बम फटते हैं ना, मूवीज वगैरह में देखे होंगे आपने, जैसे बॉम्ब को फेंकते हैं तो हवा में फट जाता है, ठीक है, सबको पता है। जो बॉम्ब फटते हैं ना वो इंटरनल रिएक्शन की वजह से फटते हैं। इंटरनल रिएक्शन का मतलब क्या है? मतलब बॉम्ब के बाहर से कोई कुछ नहीं कर रहा है, अंदर ही अंदर कोई केमिकल है जो आपस में एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं और फिर उसकी वजह से बम फट रहा है। बॉम्ब जो होते हैं उनकी जो ब्लास्टिंग होती है ना इन द मिड एयर, हवा के बीच में, वो ब्लास्टिंग किस तरह से होती है? इंटरनल फोर्सेस की वजह से होती है, ठीक है, सबको पता है। तो बेटा केस बनता है छोटा सा, blasting of bomb in mid air, blasting of bomb, ठीक है, ये कैसे होती है, या पार्टिकल का किसी भी एक, अ, मतलब सिस्टम का फटना, ठीक है। बेटा बॉम्ब जो होता है ना, <clears throat> हाँ नहीं नहीं, बॉम्ब जो होता है, ठीक है, वो बॉम्ब इंटरनल फोर्सेस की वजह से फटता है। तो बॉम्ब के ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, बॉम्ब के ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। मतलब यह है कि मान लो आपने कुछ इस तरह से ये कोऑर्डिनेट सिस्टम अपन ने बनाया, ठीक है ना, बना दिया, बहुत बढ़िया। आपने यहां से एक पार्टिकल है, एक बॉम्ब है, ठीक है, इस बॉम्ब को आपने फेंक दिया किसी स्पीड पे, ठीक है, सबको प्रोजेक्टाइल पता होगा, मान लो थीटा एंगल पे आपने इसको फेंक दिया, तो ये बॉम्ब बेटा ऐसा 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 पाथ ट्रेस करता, यानी कि ट्रैवल करता, अगर ये फटता नहीं तो, अगर फटेगा नहीं तो ऐसे ही जाना चाहिए। अरे बॉल है वो फटती नहीं है, बॉल को फेंका तो वो यही पाथ ट्रेस करेगी जिसे हम प्रोजेक्टाइल करें। लेकिन बॉम्ब मान लो कि कहीं जाके फट गया, मान लो इस पॉइंट पे जाके बॉम्ब जो है उसके टुकड़े टुकड़े हो गए, क्या हो गए, टुकड़े टुकड़े हो गए, छा, एक पार्ट बॉम्ब का इधर गया, एक पार्ट इधर गया, एक पार्ट इधर गया, एक पार्ट इधर गया, एक पार्ट इधर गया, ऐसे रैंडम डायरेक्शन में गया, ठीक है। लेकिन क्योंकि बॉम्ब जो है वो फटा है इंटरनल फोर्सेस की वजह से, तो बॉम्ब का जो centre of mass है उसका पाथ चेंज नहीं होगा।
Centre of mass will continue to move on the same path जिसमें ये बॉम्ब जा रहा होता। भाई कोई पार्टिकल कहीं जाएगा, कोई पार्टिकल कहीं जाएगा, कोई पार्टिकल कहीं जाएगा, है ना, लेकिन वो पार्टिकल देखो Physics कितनी ब्यूटीफुल है, अपने आप ही ऐसे इतनी दूर जाएंगे वो, ऐसा थोड़ी कि एक यहाँ बॉम्ब फटा तो एक पार्टिकल, मतलब आपने यहाँ पे बॉम्ब फाड़ा कहीं पे, है ना, मान लो कोई, आ, ट्रेनिंग चल रही है, वहां बॉम्ब फाड़ा तो वो, आ, इंसानों तक पहुंच जाएगा, मतलब दूर कहीं ग्राउंड वगैरह में कोई ट्रेनिंग चल रही है वहां पे बॉम्ब वॉम्ब ब्लास्ट किए जा रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि वो कहीं, अ, बॉम्ब ब्लास्ट किया जाएगा तो इंसानों के जो रिहायशी इलाके जहां पे रहते हैं लोग वहां आ जाएगा, है ना, वो वहीं फटेगा। अब Physics देखो इसकी कितनी ब्यूटीफुल है कि वो बॉम्ब जो फटते हैं ना वो अपने आप ही ऐसी डायरेक्शन में जाते हैं उसके टुकड़े कि centre of mass जो है ना वो सेम पाथ पे जा रहा होता अगर बॉम्ब नहीं फटता तो। मतलब इसके टुकड़े कहां कहां गिरेंगे, वहां वहां जाके गिरेंगे, इसके टुकड़े इस तरह से जाके गिरेंगे कि उन टुकड़ों को पता है कि centre of mass को यहीं पे रखना है at the end of the day, at the end of the, uh, blasting centre of mass यहीं पे रखना है, इस तरह से ये टुकड़े फटेंगे। मतलब आपने बॉम्ब फेंका, मुद्दे की बात यह है, आपने बॉम्ब फेंका, बॉम्ब हवा में फटा, है ना, बॉम्ब के टुकड़े इधर उधर चले जाएंगे, लेकिन मेरे भाई centre of mass उसी पाथ में ट्रेवल करेगा जिस पाथ में ये बॉम्ब कर रहा होता बिना फटे हुए, क्योंकि इस पे तो कोई एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, इस पे तो कोई एक्सटर्नल फोर्स है नहीं, एफ एक्सटर्नल जीरो है, है ना। ग्रेविटी को हम बहुत वीक मान रहे हैं इस केस में क्योंकि ब्लास्टिंग में बहुत ज्यादा फोर्स लगता है अंदर ही अंदर, ठीक है। अगर एफ एक्सटर्नल जीरो है तो centre of mass का जो एक्सेलरेशन है वो जीरो रहेगा। जीरो centre of mass के एक्सेलरेशन का मतलब है कि भाई साहब अपना पाथ चेंज नहीं करेगा ये बॉम्ब जो है, उस बॉम्ब जिस पाथ में जाता अगर फटता नहीं तो उसी में इसका centre of mass जा रहा होगा, मतलब centre of mass का पाथ यही होगा। बॉम्ब का पाथ बदल जाएगा, बॉम्ब के जो टुकड़े हैं उनका पाथ कुछ कुछ होगा रैंडम, और centre of mass का पाथ यही होगा, ठीक है। अब सुनो ध्यान से और इंपॉर्टेंट चीजें बेटा, एक क्वेश्चन है जो क्वेश्चन ना प्रोजेक्टाइल से आई थिंक, uh, रिलेटेड है, काफी अच्छा क्वेश्चन है, इसको देख लेते हैं, ठीक है। देखो एक प्रोजेक्टाइल है जिसको फायर किया गया at a speed of 100 metre per second. सुन लो, ये सवाल है और काफी इंटरेस्टिंग और काफी अच्छा सवाल है। इसको हमने क्या किया बेटा, प्रोजेक्ट किया है पार्टिकल को कुछ इस तरह से, यहां से ओरिजिन से मान लेते हैं 37 डिग्री एंगल पे। स्पीड कितनी दे रखी है बेटा इसको, 100 मीटर पर सेकंड। देखो काफी अच्छी खासी स्पीड होती है 100 मीटर पर सेकंड, ठीक है। हमें बोला गया कि at the highest point, highest point का मतलब क्या है भाई, देखो इसका जो पाथ होगा वो ऐसा होगा, ऐसा होता अगर ये फटेगा नहीं तो, यही होगा इसका पाथ अगर ये फटेगा नहीं तो, अगर ये फटेगा नहीं तो इसका पाथ ये होगा, ठीक है। हाईएस्ट पॉइंट पे यानी कि जब ये जिस टाइम पे ये यहां है भाई, centre of mass का तो पाथ यही होगा, ये फटे ना फटे उससे फर्क नहीं पड़ता, centre of mass का पाथ तो यही होगा, ये नहीं फटेगा तो centre of mass इसी के साथ यहां आ जाएगा, और अगर ये फट लेगा, अगर ये फट लेगा तो भाई साहब centre of mass जो है स्टिल यहां पे रहा, इसी पाथ में आएगा, इसी पाथ में। कैसे, अब वही दिखा रहा हूं।
At the highest point the projectile breaks into two part of mass ratio one is to three, मतलब इसके दो टुकड़े होते हैं और वो दो टुकड़े होते हैं वन इज टू थ्री के रेशियो में, ठीक है। Lighter piece coming to rest, मतलब इस पॉइंट पे ये प्रोजेक्टाइल फटा और इसके दो टुकड़े हो गए। क्या हो गया बेटा, दो टुकड़े हो गए। ये पहला टुकड़ा मान लेते हैं, दूसरा टुकड़ा मान लेते हैं, ठीक है। लाइटर पीस जो है वो रेस्ट पे आ गया, एक टुकड़ा रेस्ट पे आ गया उसी मोमेंट पे। अब रेस्ट पे आ गया मतलब इसकी वेलोसिटी खत्म हो गई, खत्म हो गई वेलोसिटी, मतलब अंडर ग्रेविटी गिर जाएगा ये, तो यहाँ पे गिर जाएगा, यहाँ गिर जाएगा। तो पहले वाला टुकड़ा तो यहाँ गिरेगा, दूसरा वाला जो टुकड़ा है, ठीक है, वो कहीं और जाएगा। तो मान लिया दूसरा वाला टुकड़ा कहीं यहां से यहां जाके गिर गया, मान लिया ऐसे ही। मुझे पूछा गया है कि find the distance from the launching point to the point where the heavier piece lands, मतलब ये हैवियर पीस कहां लैंड करेगा आपको ये बताना है इस पॉइंट से, प्रोजेक्शन पॉइंट से, ठीक है। तो हमने कहा जी बात तो बिल्कुल सही है सर आपकी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई समस्या वाली बात नहीं। हमें एक चीज पता है कि जो प्रोजेक्टाइल का centre of mass है ना, वो यहां पे होगा, यहीं पे आएगा, इसी पाथ में आएगा, ये centre of mass होगा। मतलब centre of mass जो है उसका एक्स कोऑर्डिनेट होगा एक्स सी, और उसकी जो यहां से दूरी होगी ना वो रेंज ऑफ प्रोजेक्टाइल के बराबर होगी। Centre of mass की जो दूरी होगी इस सिस्टम की, भाई दो टुकड़े, एक टुकड़ा यहां गिरा है, एक टुकड़ा यहां गिरा है, इन दोनों का centre of mass still यहीं रहेगा भाई, centre of mass change नहीं होगा, यही समझा रहा हूं। टुकड़े कहीं भी गिरे centre of mass इसी पाथ में ट्रेवल करेगा और centre of mass यहां होगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। पहले टुकड़े की लोकेशन हमें पता है बेटा, हाईएस्ट पॉइंट से नीचे गिरा है, मतलब ये दूरी आधी, हाफ ऑफ द रेंज हो गई। अरे हाईएस्ट पॉइंट पे अगर हम लोग बात करें प्रोजेक्टाइल की तो वो आधी रेंज पे आता है हाईएस्ट पॉइंट एक सिमेट्रिकल प्रोजेक्टाइल है ना, ये आर बाई टू होगी, ये आर बाई टू होगी, टोटल रेंज आर होगी। अब centre of mass का कोऑर्डिनेट पता है हमें, क्या है centre of mass का कोऑर्डिनेट बेटा, रेंज के बराबर है, और centre of mass का कोऑर्डिनेट रेंज के बराबर है तो भाई साहब रेंज हम निकाल सकते हैं U square two sine theta cos theta upon G, है ना। तो आर बराबर आ जाएगा हंड्रेड इंटू हंड्रेड, हंड्रेड का स्क्वायर हो गया, into two times sine thirty seven, अरे प्रोजेक्शन एंगल थर्टी सेवन है ना, वो होता है three by five, cos thirty seven होता है फोर बाई फाइव, और डिवाइड करना है इसे दस से, ठीक है। ये बेटा पच्चीस से चार बार कैंसिल आउट हो गया, सौ, एक जीरो से एक जीरो गई, तो अपने पास में आ गए चालीस इंटू दो अस्सी और दो सौ चालीस और चार, तो आ गया दो सौ चालीस इंटू चार यानी कि जीरो, ठीक है, सिक्स, ठीक है ना। अरे दो सौ, ये क्या कहते हैं, दो सौ चार, बारह दो, बारह इंटू दो चौबीस, चौबीस इंटू दस दो सौ चालीस हो गए, तो दो सौ चालीस को चार से मल्टीप्लाई करना है अपन को, ठीक है, नाइन सिक्सटी आ जाएगा, 960 मीटर आ जाएगा, रेंज आ रही है 960 मीटर, ठीक है। मतलब जो एक्स कोऑर्डिनेट है हमें पता है centre of mass का, वो है 960 मीटर, ठीक है। और जो पहला पार्टिकल है, पहला पार्टिकल है उसका कोऑर्डिनेट भी पता आर बाई टू पे है, यानी कि 960 का आधा कर दो, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या होगा ओरिजिन के रिस्पेक्ट में, भाई आधा कर दो 960 का, 960 का आधा कर दो बिल्कुल, 900 का आधा 450, 60 का आधा 30, 480 हो गया। इसका कोऑर्डिनेट पता है, इसका कोऑर्डिनेट पता है, उसका निकालना है। मतलब प्रॉब्लम अब ये बन गई है कि ये ओरिजिन है, यहां से पहला पार्टिकल है मान लो एम वन मास का, वो 480 मीटर पर है, ठीक है। यहां से दूसरा पार्टिकल यहां पे, उसका कोऑर्डिनेट मैं मान लेता हूं एक्स, ठीक है। ये जो एक्स है, क्योंकि इसका पता नहीं, इसका निकालना है, एक्स ही निकालना है, ये एम टू मास है, और इन दोनों का centre of mass यहाँ पे है, और जिसकी भी मुझे दूरी पता है कितनी है बेटा, यहाँ से 960 मीटर है, ठीक है। ये प्रॉब्लम बन गई, मतलब ये ओरिजिन है, ओरिजिन के रिस्पेक्ट में आपको एक मास पता है, दूसरा मास निकालना है, centre of mass पता है। तो centre of mass जो होता है उसका एक्स कोऑर्डिनेट होता है M one X one plus M two X two upon, अरे दो पार्टिकल है ना, तो M one plus M two. ये तुम्हें पता है 960 है, एम वन कितना है भाई, अब देखो टुकड़े जो हैं वन इस टू थ्री के रेशो में, मतलब M one by M two की जो वैल्यू है वो वन इस टू थ्री है। मतलब अगर मैं एम वन को वन मानूंगा तो एम टू थ्री एम हो जाएगा, एम वन को एम मानता हूं तो एम टू थ्री एम हो जाएगा, एम वन को वन मानूंगा तो एम टू थ्री हो जाएगा, वन इस टू थ्री रेशियो है, ठीक है बेटा। तो लेट एम वन बराबर एम, एम वन को अगर मैं एम मानता हूं तो एम टू कितना हो जाएगा, थ्री एम हो जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक है। वो कैंसिल आउट हो जाएगा, उसकी टेंशन छोड़ो तुम। ये एम वन की जगह रखा मैंने एम, एक्स वन, भाई पहले पार्टिकल का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है 480 मीटर, प्लस एम टू की जगह क्या रखेंगे थ्री एम, है ना, और इसका एक्स कोऑर्डिनेट कितना है एक्स है, divided by four M, M plus M, M plus three M total mass जो दोनों पार्टिकल थे उनका, ये एम कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा, ठीक है। नाइन सिक्सटी इंटू फोर आ जाएगा इधर, कितना आ जाएगा नाइन सिक्सटी इंटू फोर बराबर आ जाएगा फोर एटी प्लस थ्री एक्स, ठीक है ना, यही आएगा। मल्टीप्लाई कर लो, 3840 आ गया माइनस चार सौ अस्सी बराबर थ्री एक्स, तो यहाँ से आपके पास में एक्स की वैल्यू आ जाएगी। देखो ये ज़ीरो आ गया, फोर्टीन में से आठ गए तो छः बचे, और यहाँ बच गए सात, तो ये तीन आ गया और तैंतीस सौ साठ आ गया। एक्स की वैल्यू आ गई तैंतीस सौ साठ डिवाइडेड बाय थ्री, इसको सॉल्व करोगे आप वन वन टू जीरो, ग्यारह सौ बीस मीटर आ जाएगा।
अगर एक चलते हुए प्रोजेक्टाइल अपने हवा में फटता है तो बेटा उसका पहला टुकड़ा अगर हाईएस्ट पॉइंट पे टूट रहा है तो हमें ये पता चल गया कि वो पहला टुकड़ा कितनी दूरी पे गिरा है। Centre of mass फाइनली कहाँ होगा, लैंड कहाँ करेगा, वो हमें पता है। तो हमें पहला टुकड़ा पता है नहीं कि पहला मास पता है, उसकी पोजीशन पता है, हमें centre of mass पता है, उसकी पोजीशन पता है। तो दूसरा मास जहां जाके गिरेगा ना, देख लो वो दूरी भी पता है हमें कि अगर कोई मान लो ऐसा बॉम्ब है जिसके दो टुकड़े होते हैं और वो दो टुकड़े वन इस टू थ्री के रेशो में जाते हैं, वन इस टू थ्री के रेशो में जाते हैं, हमने थर्टी सेवन डिग्री पे लॉन्च किया उसे, तो उसका centre of mass देखो कितना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये डिसाइड कर रहा है कि अगर पहला टुकड़ा यहां गिरा है तो दूसरा जाके ग्यारह सौ बीस मीटर पे गिरेगा, दूसरा जाके ग्यारह सौ बीस मीटर पे गिरेगा, देखो यहां गिरा है, ठीक है ना। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और क्वेश्चन आप सभी लोगों को I hope समझ में आया है, कॉन्सेप्ट I hope आप सभी लोगों को अच्छे से समझ में आ ही रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है ना, ठीक है। तो ये कहानी हो गई बेटा किसकी, मोमेंटम कंजर्वेशन और motion of centre of mass की। Centre of mass की मोशन यहीं पे खत्म होती है। अब नेक्स्ट जो क्लास होगी अपनी, उस क्लास में हम लोग बेटा कुछ कोलिजन वगैरह के क्वेश्चन करेंगे। I hope आपने पहले कोलिजन पढ़ लिया है सभी लोगों ने, है ना, वर्क पावर एनर्जी में हो चुका है आपका कोलिजन, ठीक है। अगर नहीं हुआ है और पढ़ना है दोबारा तो आप कमेंट करके जरूर बताएं अगर आपको कोलिजन पढ़ना है इसके बाद में। अगर कोलिजन पढ़ना है तो ठीक है, नहीं तो हम Rotational Motion स्टार्ट कर देंगे, ठीक है बेटा। क्लियर है यहाँ तक के बाद सभी को? तो मिलते हैं अगली क्लास में। काफी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट हम लोगों ने आज सीख लिया है, तो बहुत सारे मोमेंटम के क्वेश्चंस हम लोग नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे और कोलिजन के क्वेश्चन कर लेंगे। See you in the next class, thank you so much.